हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं Vodafone Idea again in trouble. तो भाई लेटेस्ट कंट्रोवर्सी क्या है ये अपन देखेंगे, जिसकी वजह से शेयर का प्राइस 2% से गिर गया है। तो now what has happen, तो कंपनी के लिए नया प्रॉब्लम ये है कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने उनका केस डिस्पोज ऑफ कर दिया है फॉर लाइसेंस फी रिव्यू। 3273 करोड़ का लाइसेंस फी था, वो रिव्यू करने का जो एप्लीकेशन था वो गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दिया है, मतलब इनडायरेक्टली अभी भरना ही पड़ेगा। Then Vodafone का जो ऑब्जेक्शन था वो था फॉर 2016 फाइनेंशियल ईयर, उसको जो लाइसेंस फी था वो 1524 करोड़ था, बराबर है, बट उन्होंने डिमांड रेज किया है 1749 करोड़ का, करेक्ट ना। सो 2016 के लिए कितना मांगा है उन्होंने, 1749 एंड 1543, ये दोनों का टोटल होता है 3273, 3273, इन दोनों का टोटल। तो इतना फीस उनसे मांगा है। तो vodafone Idea ने ऑब्जेक्शन रेज किया था कि इतना फीस क्यों, कि उन्होंने लाइसेंस फी बढ़ाया था, इसका रेज किया था कंप्लेंट कि इतना लाइसेंस फी क्यों बढ़ाया, बट डीओटी ने उसको खारिज कर दिया है। मतलब इसके बाद 2% से शेयर अभी कम हो गया है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा झटका है vodafone Idea के लिए। सेकंड, उनकी कंपनी है जिसका नाम है इंडस टावर, जो उनके लिए टावर वगैरह सब इंस्टॉल करती है फॉर नेटवर्क पर्पज। तो कंपनी उनको पैसा देती है to construct tower at various places so that you and me can get better coverage. अभी इनका भी बहुत सारे ड्यूज है, लगभग है 7864 करोड़, तो 7,864 करोड़ रुपया इंडस टावर को देना है vodafone Idea को। एंड कंपनी का कहना है, कंपनी ने ट्राई को रिटर्न दिया है कि ये कंपनी हमारे पेमेंट नहीं कर रही है, करेक्ट ना। सो हमारा वर्किंग कैपिटल इंपैक्ट हो रहा है, कैश फ्लो इंपैक्ट हो रहा है, they are not making the payment. तो टोटल देखेंगे तो 7864 प्लस 3273, लगभग 11,000 करोड़ के आसपास vodafone Idea को पैसा देना है। The question is, telecom industry margin इतने स्टेक पे आ चुके हैं due to tough competition by Reliance. तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा इस कंपनी के लिए कि कैसे उसको ओवरकम करती है and how they will be able to pay it, and plus they have to make profit also because public ने कंपनी में पैसा इन्वेस्ट किया है। तो अगर आपके पास vodafone Idea के शेयर है तो ये आपको देखना है। नाउ अभी उनके प्रॉब्लम काफ़ी समय से, कुछ प्रॉब्लम मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहला, 30 सितंबर 2021, करेक्ट ना, तो उनका जो डेट है वो था 1,90 करोड़ 780। सो 194,780 उनका लायबिलिटी था। कब? 30 सितंबर 2021 को। 2022 में उन्होंने डिसाइड किया कि उसमें से 16,000 करोड़ जो है, जो इंटरेस्ट लायबिलिटी था, उन्होंने गवर्नमेंट को उतने शेयर्स दे दिए। So they decide to give off their shares. तो कंपनी ने 35.8% स्टेक दे दिया गवर्नमेंट को, क्योंकि वो 16,000 का उनको क्या करना था, इंटरेस्ट लायबिलिटी कम करना था। बट खाली 16,000 करोड़ हुआ है, लायबिलिटी कितना है 194,780 करोड़, वो भी उन्होंने पे नहीं किया है, मतलब प्रॉफिट में से पे नहीं किया है। This shows कि कंपनी को प्रॉफिट अर्न करना बहुत डिफिकल्ट हो चुका है या रिजनेबल प्रॉफिट। तो उन्होंने उनके शेयर्स दे दिए, कितने दे दिए, 35.8%। तो 2023 में गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया एंड 16,001 16133 करोड़ गवर्नमेंट ने कन्वर्ट कर दिया इनटू शेयर्स एंड गवर्नमेंट को मिला 33% स्टेक इन vodafone कंपनी। ठीक है, तो that means इससे इंडिकेशन क्या है इन्वेस्टर कि कंपनी उनके लोन रीपे नहीं कर पा रही है, शेयर्स कितने देगी, एक लोन पे वो भी खत्म हो जाएंगे। तो अभी मेन क्वेश्चन क्या है, जैसे अनिल अंबानी ग्रुप था, छोटे मोटे कंपनियां खत्म हो गई, तो अभी ऐसा मार्केट में कि खाली रिलायंस एक ही प्लेयर ना बचे, क्योंकि अभी दो ही प्लेयर हैं, एक रिलायंस है, दूसरा vodafone Idea है एंड तीसरा एयरटेल है। सो दो तीन ग्रुप बचे, तो अगर vodafone Idea इतना प्रेशर में है तो ये कंपनी कितने समय तक सर्वाइव हो पाएगा? सर्वाइव तो हो जाएगा, but will they able to give enough return to share holders? अगर आपने उसमें इन्वेस्ट किया, इतने सारे डेट है, वो दे पाएगी क्या, है ना? तो उसके लिए भी गवर्नमेंट को हेल्प, इसलिए सभी कंपनीज ने गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट किया था कि थोड़ा प्राइसिंग बढ़ाया जाए। तो बीच में रेट्स भी देखो काफ़ी सारे बढ़ गए, पर स्टिल कंपनी का इतना फ़ायदा नहीं हुआ है। सो I think ऐसा ना हो कि vodafone डेट कंपनी बन जाए एंड खाली दो तीन प्लेयर ही मार्केट में बचे, जैसे रिलायंस एंड एयरटेल है। तो देखते हैं आगे जाके क्या होता है एंड इस पर जैसे कोई अपडेट्स आता है मैं आपके पास इमीडिएटली लेके आऊँगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना है। एंड अगर आप फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो नीचे मैंने लिंक दिया, उसको क्लिक करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Thank you so much guys for watching the video till then. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय।